हमारे देश में बहुत से काबिल बच्चे ऐसे हैं जो पैसे की कमी के कारण कंपिटर कोर्स नहीं कर पाते हैं हम क्वालिटी डिटेल कोर्स फ्री आफ कोस्ट नह अपलब्त कराना चाहते हैं यदि आप हमारे वीडियो को पूरा देखते हैं, लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं तो यूट्यूब के अल्गोरिधम इन वीडियो को उन तक पहुचा देगी आपका ये छोटा सा प्रियास बहुत से लोगों की जिन्दगी बदल सकता है ग्राप में X होरिजेंटल लाइन को, Y वर्टिकल लाइन को प्रिजेंट करता है और Z को हम डेप्थ के लिए यूज करते हैं जब हम 3D इंवर्मेंट में किसी ऑब्जेक्ट में मैपिंग के बात करते हैं तो वहाँ पर हम XYZ के जगह UVW का प्रियोप करते हैं यहाँ पर यह होरिजेंटल, विवर्टिकल और W डेप्थ के लिए यूज होता है यह सुनकर मन में सबसे पहले यह सवाल उठता है जब 3D के लिए हम पहले से यह XYZ के यूज करते हैं तो मैपिंग के लिए UVW की जुरुक्यों पड़ी देखे सबसे पहली बात तो हमें यह समझनी होगी यह XYZ 3D इंवायरमेंट में पर्टिकलर किसी एक कोईट के पोजिशन की परफेक्ट इंफॉर्मेशन हमें देते हैं जेट पोजिशन और मैपिंग के लिए एक ही नामों को यूज करेंगे तो बहुत कंफिजन पैदा होने की संभावना रहती है इसलिए दोनों के लिए अलग-अलग सब्दों को यूज होता है इस वीडियो में हमें UVW मैप के सबसे बेसिक और असेंसियल कॉंसेप्ट को समझेगे यह बात आप जानते हैं होंगे ऑब्जेक्ट के उपर टेक्च्चर को रैप करने के लिए UVW मैपिंग को प्रियूप किया जाता है जैसे कि आप यहां पर विविन प्रकार के प्रिमिटिव बने हुए देख पा रहे हैं यहां पर सभी की जेमेटरी अलग है ऑब्जेक्ट की जेमेटरी के हिसाब से UVW मैपिंग में अलग-अलग ऑप्शन दिये जाते हैं किस प्रकार के शेप पर कौन सो ऑप्शन यूज करना चाहिए उसके यूज करने का तरीका क्या है आज इस वीडियो में हम इसी पर चर्चा करेंगे किसी भी टेक्टर को अब्जेक्ट पर अप्लाई करने से पहले उसे मैटेरियल स्लोट में इंपोर्ट करना पड़ता है तो सबसे पहले हम यह सी किंगे मैटेरियल में टेक्टर को इंपोर्ट कैसे किया जाता है पहले मैटेरियल एडिटर खुलिए राइट प्लिक करके material में जाएए, यहां से वीरे में जाएए और एक वीरे material सेलेक्टर लिजिए diffuse color के सामने है जो box है इस पर क्लिक केजिए material web browser की विंडो खुल जाएगी map पर क्लिक करके से खोलिए, scroll down करके नीचे आएगी यहां पर आपको वीरे मिलेगा, इसमें सबसे पहला option वीरे bitmap का है, आप इस पर double click टीजिए, वीरे bitmap यहां पर आ जाएगा आप यहां पर वीरे bitmap का material में diffuse के साब connection भी देख पा रहे है एक तो यह तरीका है, चलिए इसको delete कर देता है आगे बढ़ने से पहले अपने scene में से, इस plane को select करके, इस isolate कर लेते हैं और इस scene को थोड़ा सा set कर लेते हैं वापस material slot में आते हैं अब same texture को दुबार import करेंगे, यहां खाली स्थान पर click कीजिए और material के जगा सीधे map में जाएगे, इसमें सबसे नीचे आपको वीरे मिलेगा इसके पर mouse लाएगे, थोड़ा hold करने पर एक और list खुल जाएगी इसमें सबसे पर वीरे bitmap मिलेगा, आप इसको click कर दीजिए इसकी position set कीजिए आप इसका connection material में diffuse के साथ बना दीजिए इसमें material slot में map select है और यहां पर map के parameter on है आगे बढ़ने से पहले material display को थोड़ा सेट कर लेते हैं यदि यहां पर material select हो तो diffuse color के सामने यह button है आप इसको click कर दीजिए तो वीरे bitmap के parameter खुल जाएगे इस material slot में texture के import करने के लिए bitmap के सामने यहां पर जिसमें यह 3 dot बने इस button को दबा दीजिए तो texture को import करने के लिए window खुल जाएगी जिस folder में आपने texture को रखाया वहां जाएगे और उस texture को select करके import कर लीजिए अब आप material slot में उस texture को देख पा रहे हैं इस बात को सुनी-सीद कर लेंगे material slot में material select होना चाहिए और viewport में object जिस पर यह texture अप्लाइगा है यह assign material तो selection का button है आप इसे दबा दीजिए अब material slot को minimize कर दीजिए जैसे कि देख पा रहे हैं यह image फूड़ी से side के तरफ stress है ऐसा इसलिए होता है जब किसी image को object को अपर project करते हैं तो वो object के size के हिसाब सोस पर fit हो जाती है यहाँ पर image का size अलग है और इस object plane का size अलग है इसलिए image खिचुई ने जरा रही है इस image को photoshop में खोल कर देखते हैं कि इस image का direction क्या है मैंने इस image को पहले से photoshop में खोल रहा है जैसे कि यहाँ पर पता चल रहा है यह image portrait है ना कि landscape चलिए photoshop को minimize कर देते हैं इस image में इस direction में खुआना पड़ेगा material slot को active कीजिए slit area में वीरे bitmap को active कीजिए यहाँ पर side में उसका parameter खुल जाएगे scroll कर गए नीचे आईए यहाँ पर आपको coordinates का option मिलेगा इसमें offset है, tiling है, mirror है और angle दिया हुआ है angle में UVW का option है यह बात हम पहले ही discuss कर सुके हैं कि mapping में X,Y,Z के लिए हम UVW का pre-op करते हैं अब W में 90 amount भरके सब्प्री कर दीजिए इस spinner के दुवारा UV के amount को भी change करके देख लीजिएगा कि इनको change करने पर image की position में क्या change आते हैं चलिए इस material slot को minimize कर देते हैं अभी भी image उपर के और stress हो रही है इसको कैसे ठीक करें इसको ठीक करने के दो तरीके हैं यहां तो हम इस plane को size का बना दें जिस size की image है तो इस image और plane का size बराबर होने के कारण लोगा stress नहीं होगी लेकिन 3D environment में किसी के object को हम छोटा बड़ा ऐसे ही नहीं कर सकते हैं ऐसा करने पर view में object proportionally incorrect हो जाएगा तो इस condition में हम plane के size के हिसाब से इस image के canvas size को increase करेंगे अगर plane सेलेक्ट नहीं तो उसे select कर लीजे और modifier माईए नीचे parameter दिया हुआ है यहां पर size नोट कर लीजे अब अब अफिल Photoshop खोल लेगे मैंने पहले से इस image के canvas size को resize किया हुआ है यहां पर ध्यान देने वाली बात है कि मैंने image के size को नहीं बढ़ाया नहीं तो image यहां पर भी stretch हो जाती मैंने इस image फाइल के केवल canvas size को बढ़ाया उसके लिए मैं image में गया यहां menu में नीचे canvas size दिया हुआ इसे select कीजिए यहां पर centimeter को select कीजिए चोडाई में 25 और height में 50 हमोन भर दीजिए फिर एक नई layer बनाईए उस layer को इस image के पीछे रख दीजिए और उस पर same base color apply करके उसे भी save कर दीजिए चलिए आप Photoshop बंद कर देते हैं वापस मैक्स कोल लेते हैं material slot में bitmap select होना चाहिए bitmap के image browser में जाईए और नही file को select कर लीजिए अब हम देख पा रहे है image stretch नहीं हो रही है एकदम perfect नजर आ रही है इस material को यहां से delete कर दीजिए अब same problem को हम UVW mapping के द्वारा solve करने की कोशिज करेंगे मैंने एक और plane मनाया हुआ है वो अभी hide है उसे unhide कर लेते हैं इससे select करने के बाद से isolate कर लेते हैं अभी object select है यहां से modified list खो लिए और UVW map को select कर लीजिए UVW map modifier इस object को apply कर दिया है अब texture को rotate करने के लिए इसको scale करने के लिए इसकी position को change करने के लिए हमें material के texture के parameter में जाने की जरूप नहीं है इस UVW map द्वारा हम यह सब कर सकते हैं इसके control panel में आप यहां देख पा रहे हैं यहां पर plane select नहीं है UVW map select है अब move tools से यहां से move करते हैं आप देख पा रहे हैं UVW map select होने के बावजूर भी texture की जगे पूरो object move हो गया है यदि हमें object नहीं केवल texture को manipulate करना है तो UVW map के सामने ही जो arrow है आप इसपर click किजिए UVW map को vismo आपके सामने आ जाएगा अब आप vismo को active कीजिए यह जो arrow arrow rectangle नहीं जार आ रहे हैं यही गिजमो हो रहे हैं वापस अब 3 button दबा कर shade mode में आ जाएए UVW map को गिजमो सेलेक्ट होना चाहिए हाथ इसे move के अलावा rotate और scale भी कर सकते हैं Ctrl Z दबा कर पुराणी position में आएए चलिए अब इस texture को बिना material के parameter में आए UVW map के दुआरा इस texture को इसको fit करने की कोसिस करते हैं Ctrl Penner में UVW map select होना चाहिए फिर यह देखना है कि हमार object इस type का है जैसे कि हम जानते कि हमार object एक plane type का है तो यहां mapping में भी planer को select होना चाहिए इसके बाद rotate tool पर right click करके transform type in window कर लिजिए यह z-axis से इसे rotate करना है आप z-axis पर यहां पर minus 90 amount भर दीचिए अभी मैं इसे cancel कर देता हूं rotate tool select होना चाहिए angle snap tool भी होना होना चाहिए और rotate tool द्वारे से 90 degree पर घुमातीचिए इसे 90 degree भुमाने पर इस image का direction तो ठीक हो गया है लेकिन इसकी height कम हो गई और चोड़ाई ज्यादा अब scale tool से gizmo के size को ठीक करेंगो सबस्क्राइब scale tool को active कीजिए अब इसकी चोड़ाई को कम कीजिए हमने अंदाज इसकी चोड़ाई को कम किया है अब यह इसके लगव बराबर आ गया है प्रूंती इमिज एक्जेक्ट उस size की नहीं है जिस size का ही plane है अब इसे undo कर दीजिए उपर यहां पर percent snap tohole है इसे active कर लीजिए अब दोबरा इसकी चोड़ाई कम कीजिए अब आप देख पा रहे हैं कि स्किलिंग step by step हो रही है अब गिज्मों के किनारे और क्लिंग के किनारे आपस में exact मुली है ऐसा कैसे संबभ हो पाया है इसके पीछे दो कारण है सबसर पहला कारण है कि इस plane की चो diamonds है वो 25 और 50 वो random number नहीं है वो एकदम mathematically calculated number है यहने आप एक से पास से दस से आसानी से divide कर सकते हैं इसलिए जब हमने percent snap toggle tool use किया तो दोनों का size मैच हो गया दूसरा कारण है पहले percent snap toggle को right click किजिए percent के सामने आप है 10 amount set कर रहा है यहाँ पर 10 का मतलब है 10 cm यानि जब हम इसे scale कर रहे थे तो यह हर बात 10 cm पर snap हो रहा था आप इस percent के amount को अपने जुरुत के हिसाफ से change कर सकते हैं तो इस example से हमने यह सीखा कि 3D model की geometry हमें mathematically calculated रहनी चाहिए काम करते हैं हमें उसके division में या calculation में आसानी होती है इससे हमारा 3D environment proportionally correct होता है और हमारे काम में perfection भी आपकी है अब हम scale tool से height को भी set कर लेते हैं अब यह texture इस plane के लगवा fit हो गया है देखे जब बात texture की scaling की होती है तो मैं आपको scale tool से उसे use करने के advice नहीं रूँँगा क्योंकि यह professional तरीका नहीं है अब हमने scale tool द्वारा gizmo का size चेंज कर दिया है परन्तो control panel में यहां पर अभी भी gizmo की length 25 और 50 दिखा रहा है चलिए undo करके परानी position में आया जाते हैं अब length को कर देते हैं 50 और इसकी width को कर देते हैं 25 अब इसमें problem है यह image उपर के और खिची भी नज़र आ रही है इसका कारण यह है कि original image की height 50 नहीं है 35 cm तो यहां पर इस gizmo की height 35 cm अब इस image इस plane पर अपने original shape में है लेकिन यहां पर एक issue है क्योंकि इस image और UVW map के gizmo की height 35 है और plane की height 50 cm इसलिए हम उपर और नीचे की और इस image की tile नज़र आ दिए इसका कोई इलाज नहीं है इसे आपको Photoshop में जाकर ही ठीक करना होगा हमने इस image को resize किया था उसे इस image की जगा replace कर देते है material editor में जाहिए text shape v-ray mid web को select तीजिए यहां से correct image को select type टीजिए और ok का button दबा दीजिए यह image अब अंदर की तब w नज़र आ रही है वह इसलिए क्योंकि हमने gizmo height 50 की जगा 35 कर दीती है एक बार f3 button दबाकर wireframe mode में जाते है यहां पर हम देख पा रहे है कि gizmo height कम है control panel में जाकर इसे वापस 50 कर देते है फिर f3 button दबाकर shade mode में वापस आ जाएगे अब texture इस plane पर एकदम fit नज़र आ रहा है अब सभी object को unhight कर देते हैं अगले chapter में हम UPW map के अन्य option को विस्तार से देखेंगे आप हमारे साथ बने रही है इस video को like कीजिए share कीजिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए वेल आइकन बटन को दबाने ना भूले हैं जो नहीं बेच्चे 3D Mac सीकरें उनके साथे video ज़रूर share करें याद रखो आप देश की काई हो यदि आप अपनी skill बढ़ाते हैं तो देश से कदम आगे बढ़ जाता है जैहन बंदे मात्रम भारत मता कीजिए याद याद